इसमें आप देख सकते हैं ये तीन कैंपेन चल रही हैं। एक से मुझे एक सौ पैंसठ लीड मिली, 89 लीड्स मिली और 78 लीड्स मिली है। हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Facebook ads से आप बहुत आसानी से कैसे लीड जनरेशन की कैंपेन बना सकते हैं। खासतौर पर दो प्रकार की कैंपेन होती, एक वो जो फेसबुक के प्लेटफॉर्म पे ही लीड ले लेती है और दूसरी कैंपेन में हम सामने वाले को अपनी वेबसाइट पे लेके जाते हैं, वहां पे वो एक फॉर्म सबमिट करता है और आपके पास वेबसाइट पे एक लीड आती है। तो ये दोनों ही प्रकार की कैंपेन का सबसे पहले मैं आपको एक लाइव एग्जाम्पल बताऊंगा जो मेरे क्लाइंट्स का चल रहा है और उसके बाद मैं दोनों ही तरीके से कैंपेन को क्रिएट करना बताऊंगा कि कैसे क्रिएट की जा सकती है ऐसी लीड जनरेशन कैंपेन। दोस्तों सबसे पहले हम देखते हैं कि अगर आपको लीड फॉर्म भरवाना है फेसबुक के ऊपर ही, यानी कि सामने वाला अगर आपका ऐड देखता है इंस्टाग्राम पे या फेसबुक पे, वहीं पे क्लिक कर देता है, वहीं पे लीड सबमिट हो जाएगी, उसको आपकी वेबसाइट पे जाने की जरूरत नहीं है। इस तरीके से लीड लेना कई बार हमारे लिए सस्ता भी पड़ जाता है। तो हम ऐसे ही फेसबुक या इंस्टाग्राम के प्लेटफॉर्म पर लीड लेने का एक एग्जाम्पल देखते हैं। इसमें आप देख सकते हैं ये तीन कैंपेन चल रही हैं। एक से मुझे एक सौ पैंसठ लीड मिली, 89 लीड्स मिली और 78 लीड्स मिली है। और मुझे लीड पर कॉस्ट जो पड़ा है वो एक सौ चौंतीस, एक सौ तिहत्तर और एक सौ बयासी पड़ा है। और मुझे जो पर लीड का कॉस्ट पड़ा है वो एक सौ चौंतीस, एक सौ तिहत्तर और एक सौ बयासी पड़ा है। दोस्तों यहाँ आप लीड का कॉस्ट देख के घबराइएगा मत, ये लीड का कॉस्ट डिपेंड करता है कि आप उस लीड से आगे कितना बड़ा बिजनेस कर रहे हैं या करने वाले हैं। हो सकता है किसी का क्लाइंट जब कन्वर्ट होता हो लीड में से तो उसको वो दस हजार रुपए देता हो, और ऐसा भी हो सकता है कि किसी का क्लाइंट अगर उस लीड से कन्वर्ट होता है तो उसका लाइफ टाइम जर्नी में वो उसको एक लाख से लेकर पांच लाख रुपए देता हो। तो दोनों ही केस में अगर पांच लाख वाले क्लाइंट के लिए अगर आपको पांच सौ रुपए की भी लीड मिल रही है तो वो आपको सस्ती लीड ही कहलाएगी, और अगर दस हजार वाले क्लाइंट के लिए आपको सौ रुपए की लीड मिल रही है तो वो आपके लिए सस्ती लीड कहला सकती है। तो इस तरीके से केवल लीड की कॉस्ट को देख के आप किसी फाइनल नतीजे पे नहीं पहुंच सकते। चलिए मैं आगे बढ़ता हूँ। तो दोस्तों हम कर दिया एक लेटेस्ट कैंपेन बनी है, दुबई में इसके ऐड चल रहे हैं, इससे मुझे तीन लीड्स मिली हैं कल। इसको मैं खोलूंगा और इसकी एडिट बटन में मैं जाऊंगा। इसमें आप देख सकते हैं कि कन्वर्जन में मैंने इंस्टेंट लीड फॉर्म सिलेक्ट किया हुआ है, ठीक है। फेसबुक पेज में क्लाइंट का जो फेसबुक पेज है वो सिलेक्ट किया हुआ है। बजट यहाँ पे पंद्रह सौ रुपये पर डे से चल रहा है क्योंकि इंटरनेशनल लीड्स काफी महंगी पड़ती हैं। और यहाँ आप देख सकते हैं ऑडियंस में कोई भी ऑडियंस नहीं डाली, ओपन में चल रही है। और यहाँ लोकेशन डाली हुई है, बाकी नीचे और कुछ भी नहीं डाला है। और आगे आपको दो एड्स मिल जाएंगे। अब इसको एड सेट को क्लिक करके मैं आगे एड्स आपको दिखा देता हूँ। इस एड से मुझे तीन लीड्स आई है, तो इसी एड को हम खोल के देख लेते हैं। इस एड को आप देखेंगे तो इसमें ऊपर एड का नाम है, यहाँ पे एड का क्रिएटिव है जिसे आप प्ले करेंगे तो आपको एड दिख जाएगा। फिर यहाँ पे जो आपका ऑफर है उस ऑफर के बारे में एक्सप्लेनेशन है आपके प्राइमरी टेक्स्ट में, नीचे हेडलाइन में भी आपके प्रोडक्ट के बारे में बताया हुआ है और कॉल टू एक्शन सेट किया हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक लीड फॉर्म बना हुआ है। लीड फॉर्म अगर आपको नया बनाना है तो आप यहाँ पे एग्जिस्टिंग लीड फॉर्म के आगे कॉपी की डुप्लीकेट की बटन दबा देते हैं तो इस तरीके से एक लीड फॉर्म खुल जाता है। लीड फॉर्म में आपके पास तीन ऑप्शन आते हैं, more volume, higher intent and rich creative. More volume में दोस्तों आपको बेकार क्वालिटी की लीड्स मिलती हैं क्योंकि वो बिना फिल्टर के सबमिट हो जाती हैं। हायर इंटेंट में पूरी लीड फॉर्म कंप्लीट होने के बाद एक बार सामने वाले से फेसबुक पूछता है कि क्या सही में आपको ये लीड फॉर्म सबमिट करना है, तो सामने वाला थोड़ा एक बार अवेयरनेस में आता है, सोचता है, समझता है और फिर लीड को सबमिट करता है। और रिच क्रिएटिव में दोस्तों आपके पास बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं जिससे आप जो भी फॉर्म भर रहा है उसको ज़्यादा विस्तार से डिटेल में अपने प्रोडक्ट और सर्विसेज के बारे में ग्राफिक्स के तरीके से और दूसरे टेक्स्ट के तरीके से भी समझा सकते हैं, ताकि आपको और बेटर क्वालिटी की लीड्स मिल पाए, क्योंकि सामने वाला ज़्यादा आपको समझेगा तो आपको भी ज़्यादा अच्छी लीड मिल पाएगी। तो इस तरीके से दोस्तों आप पहले फॉर्म टाइप सिलेक्ट करते हैं। हम आमतौर पर हायर इंटेंट का फॉर्म टाइप सिलेक्ट करते हैं। फिर इंट्रो में आप जो है बैकग्राउंड इमेज डालते हैं, यहाँ पे कुछ टेक्स्ट वगैरह डालते हैं जो सामने वाला जिसको पढ़ के समझेगा कि उसको ये लीड क्यों देनी है और उसको ये लीड सबमिट करके यानी कि उसकी कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन सबमिट करके उसको क्या मिलेगा। ठीक है, आप इधर कुछ क्वेश्चन पूछ सकते हैं क्वेश्चन के बटन दबा के, जिससे आपकी जो लीड है वो फालतू से काम की हो जाए। यानी कि अगर आपका कोई क्राइटेरिया है कि सामने वाला इस कंडीशन को फॉलो करता है तो ही वो मेरी काम की लीड है, तो इस टाइप के आप कुछ क्वेश्चन यहाँ पे डाल सकते हैं जिससे सामने वाला फिल्टर आउट हो जाएगा। प्राइवेसी पॉलिसीज में दोस्तों आप अपनी वेबसाइट की लिंक भी डाल सकते हैं। रिव्यू स्क्रीन जो है ये डिपेंड करता है कि कौन से टाइप का आपने फॉर्म सिलेक्ट किया है। रिव्यू स्क्रीन हायर इंटेंट वाले में आती है। और मैसेज फॉर लीड यानी कि जब आप लीड सबमिट कर देता है कोई भी बंदा तो उसको फिर लास्ट में क्या मैसेज दिखाना है। आमतौर पर ऐसा दिखाया जाता है कि आपने लीड सबमिट कर दी, अब हमारी टीम आपको कॉन्टेक्ट करेगी, धन्यवाद। या अगर आप कुछ और भी दिखाना चाहते हैं तो दिखा सकते हैं, आप अपनी वेबसाइट के लिंक भी यहाँ पे दे सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे कोई चेंजेस करने के बाद अगर आप क्रिएट फॉर्म की बटन दबा देते हैं तो आपका एक फॉर्म क्रिएट हो जाता है। यानी कि अभी हमने क्या किया, एक एग्जिस्टिंग फॉर्म को डुप्लीकेट किया, उसमें चीजों में अगर कोई चेंजेस करना है तो आप उसको चेंज करके और क्रिएट के बटन दबाएंगे तो आपका नया फॉर्म क्रिएट हो जाएगा। फिलहाल मैं इसको यहाँ पे कैंसिल कर देता हूँ। तो दोस्तों ये था बहुत ही आसान तरीका जिसमें आपने एक फॉर्म बनाया फेसबुक के ऊपर ही और आप फेसबुक के ऊपर एक ऐड चलाएंगे क्रिएटिव डाल के। ध्यान रखिएगा क्रिएटिव में आपका वीडियो हो, क्योंकि वीडियो बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं आजकल। इमेज वगैरह से आप ज़्यादा उम्मीद करना बंद कर दें फिलहाल। और बस जब आप ऐड चलाएंगे अगर आपके क्रिएटिव में सही मैसेज सही तरीके से कहा गया है तो आपको सही लीड भी मिल जाएगी। अब हम आगे बढ़ते हैं और मैं आपको बताता हूं कि कैसे फेसबुक पे ऐड चला के सामने वाले को अपनी वेबसाइट पे ले जाके वहां से हम लीड ले सकते हैं। आप देख सकते हैं ये वाली जो कैंपेन है वेबसाइट लीड्स जिसके ऊपर लिखा है, इसमें 121 लीड्स हमें मिली है, यहाँ नीचे लिखा भी हुआ वेबसाइट लीड्स, और हमको पर लीड जो है इक्कीस रुपए पड़ा है। इसको मैं खोल के आपको बताऊंगा। इसमें एडसेट का मैंने कोई खास नाम नहीं दिया और एडसेट के अंदर आप देखेंगे कि कन्वर्जन लोकेशन में मैंने यहाँ वेबसाइट डाला है। पिछले वाले में इंस्टेंट फॉर्म था, यहाँ पे वेबसाइट है। ठीक है, वेबसाइट यानी कि सामने वाला वेबसाइट पे जाके लीड भरेगा। फिर ठीक है, परफॉर्मेंस गोल में maximise number of conversion, pixel जो भी पिक्सल आपका है, और कन्वर्जन इवेंट में यहाँ पे हमको लीड डालना है। इसके बाद आप बजट, यहाँ पे डेढ़ सौ रुपये का बजट डाला हुआ है। ठीक है, ऑडियंस में यहाँ पे कोई ऑडियंस नहीं डाली। लोकेशन में जिस लोकेशन में आपको चलाना है या ऑल इंडिया या कोई पर्टिकुलर लोकेशन में आप चलाना चाहते हैं तो वो डाल सकते हैं। ठीक है, मैंने यहाँ पे किसी भी प्रकार की ऑडियंस नहीं डाली है। ये टेलर्ड लीड कैंपेन का एक हिस्सा है जो मैं पिछले अपने वीडियो में समझा चुका हूँ। ठीक है, तो ये था ad set level. Ad set level से जब हम आगे जाते हैं तो यहाँ पे आपको तीन एड्स देखने में आ रहे हैं, जिसमें से एक एड डिस्क्वालीफाइड है, दो एड रनिंग है। दो में से एक एड ने 120 20 लीड्स हमें दी है। इस ऐड को मैं खोल के आपको दिखाता हूँ। इस ऐड में आप जाएंगे, पहले ऐड का नाम है, आपके फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज का नाम है। आप नीचे जाएंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं आपने एक वीडियो क्रिएटिव अपलोड किया हुआ है। वीडियो क्रिएटिव के साथ जो प्राइमरी टेक्स्ट है वो यहाँ पे मैंने तीन प्राइमरी टेक्स्ट डाले हुए हैं, तीन सॉरी चार प्राइमरी टेक्स्ट हैं, तीन हेडलाइन है, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में भी कुछ डाला हुआ है, कॉल टू एक्शन में गेट कोड डाला हुआ है, वेबसाइट की लिंक यहाँ पे डाली हुई है। तो दोस्तों यहाँ पे वेबसाइट की लिंक डली हुई है, यहाँ पे इंस्टेंट फॉर्म नहीं है, जैसा मैंने पहले आपको इंस्टेंट फॉर्म बताया था। अब मैं आपको इस वेबसाइट की लिंक पे लेके चलता हूँ। तो मैं यहाँ पे प्रीव्यू यूआरएल के बटन दबाता हूँ। दोस्तों आप प्रीव्यू यूआरएल में देखेंगे कि आप एक वेबसाइट पे आ गए हैं। यहाँ पे आपको सामने ही एक लीड फॉर्म दिख रहा है जिसमें सामने वाला बंदा अपना नाम, ईमेल आईडी, फोन नंबर और वो उसको कौन से प्रोडक्ट में इंटरेस्ट है वो यहाँ पे डालेगा और यहाँ पे गेट कोड की बटन दबा के इसको सबमिट कर देगा। पूरा एक Landing Page है आपके प्रोडक्ट के बारे में और भी इंफॉर्मेशन यहाँ पे दी हुई है। जब भी आप गेट कोड की बटन दबाएंगे आप जो है इस लीड फॉर्म पे ले जाए जाएंगे वापस से। ये मैं आपको डेस्कटॉप व्यू दिखा रहा हूँ, इसी का आप मोबाइल व्यू भी देख सकते हैं। दोस्तों जैसे ही मैंने यहाँ लीड फॉर्म भर के गेट कोड की बटन दबाई, अब आप देखिएगा हम वेबसाइट के अगले पेज पे रीडायरेक्ट हो गए हैं ऑटोमेटिक, जहां पे लिखा हुआ है थैंक यू फॉर कंसिडरिंग और हमारी टीम आपको कांटेक्ट करेगी वगैरह वगैरह। अब आप इस पेज पे आ गए, यानी कि जो भी इस पेज पे आएगा वो पीछे लीड भर के आएगा। तो हमने फेसबुक को बता दिया कि जब भी कोई इस पेज पे आ जाएगा तो वो हमारा कन्वर्जन कहलाएगा और इसको आप इवेंट सेटअप टूल में जाके इसे सेट कर सकते हैं। इस पेज के यूआरएल को आप लीड सबमिट का टैग दे सकते हैं और फिर आपका जो Facebook ads है वो इसे कन्वर्जन मानने लगेगा, लीड सबमिट हो गई है। और जैसे ही कुछ लीड्स आ जाएंगी तो फेसबुक बहुत अच्छे से जान जाएगा कि कौन लोग हैं लीड फॉर्म भर के यहाँ तक पहुँच रहे हैं। फिर उन लोगों को आपका ऐड और अच्छे से दिखाया जा सकेगा और आपकी लीड जो है धीरे धीरे सस्ती हो जाएगी, ऑप्टिमाइज हो जाएगी। अब दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि एक नया लीड ऐड आप कैसे क्रिएट कर सकते हैं। आपके पास आपका फेसबुक अकाउंट होगा, आपको गूगल पे सर्च करना है फेसबुक एड्स मैनेजर, उस पर क्लिक करके आप अपना फेसबुक अकाउंट से लॉगिन करके अंदर आ जाएंगे। और मैं उम्मीद करता हूं कि ये सारी चीज़ें आपकी पहले से होंगी। एक बार जब आप अपने एड्स मैनेजर के अंदर आ जाते हैं तो आप यहाँ पे क्रिएट की बटन दबाएंगे। इसमें दोस्तों आप लीड की बटन दबाएंगे और इसको कंटिन्यू करेंगे। यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शन आ रहे हैं, टेलर्ड लीड्स कैंपेन और मैनुअल लीड्स कैंपेन। दोस्तों अगर आपको किसी पर्टिकुलर टारगेटिंग के हिसाब से लीड कलेक्ट करनी है तो आप मैनुअल लीड बनाएंगे, अदरवाइज आप टेलर्ड बनाएंगे। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि पहले आप टेलर्ड लीड्स बना के देखिए, अगर आपका काम नहीं बनता है तो फिर आप मैनुअल बना के ट्राई कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे टेलर्ड पे क्लिक करेंगे, इसको कंटिन्यू करेंगे। तो दोस्तों जैसा कि आपको मैंने बताया एडवांटेज प्लस शॉपिंग कैंपेन और टेलर्ड लीड्स कैंपेन में आपके पास टारगेटिंग के बहुत सारे ऑप्शंस नहीं होते, ये मैं पिछले वीडियो में समझा चुका हूँ, आप चाहें तो जाके देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको अपनी कैंपेन का नाम देना है, फिलहाल मैं नहीं दे रहा हूँ। यहाँ पे कन्वर्जन लोकेशन में आपके पास कुछ ऑप्शन आ रहे हैं, instant form, messenger, Instagram, calls. तो देखिए यहाँ पे आपको वेबसाइट का ऑप्शन नहीं मिल रहा है क्योंकि ये वाला अकाउंट किसी वेबसाइट से कनेक्टेड नहीं है, इसलिए अदरवाइज यहाँ पे होता। आप यहाँ पे अपना फेसबुक पेज चूज करेंगे, बजट चूज करेंगे, ऑडियंस को खाली रहने देंगे। लोकेशन, जिस लोकेशन की आपको लीड चाहिए यानी कि जिस एरिया में आप सर्विसेज देते हैं उस एरिया की लोकेशन आप यहाँ पे डाल दें और आप यहाँ पे नेक्स्ट की बटन दबाएंगे। नेक्स्ट की बटन दबाने के बाद हम यहाँ पे ऊपर आ जाएंगे, यहाँ अपना ऐड का नाम देंगे, अपना फेसबुक पेज सिलेक्ट करेंगे। क्रिएट एड सेटअप में अगर आपके इंस्टाग्राम पे ऑलरेडी कोई अच्छी पोस्ट या वीडियो डला हुआ है जिसे आप प्रमोशन में यूज करना चाहते हैं तो आप यहाँ एड सेटअप की बटन को ड्रॉप डाउन करके यूज एग्जिस्टिंग पोस्ट कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ पे ऐसा कोई ऑप्शन नहीं आ रहा है इंस्टेंट फॉर्म के केस में, तो ये नहीं हो पाएगा। तो हम यहाँ पे क्रिएट ऐड करेंगे, यहाँ सिंगल इमेज वीडियो और यहाँ पे ऐड मीडिया में जाके आप वीडियो की बटन दबा के अपना कोई सा भी वीडियो चूज कर सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे प्राइमरी टेक्स्ट डालेंगे, हेडलाइन डालेंगे, या तीन तीन प्राइमरी टेक्स्ट भी डाल सकते हैं और तीन हेडलाइन भी डाल सकते हैं। हेडलाइन और प्राइमरी टेक्स्ट ऐसा डालना है कि सामने वाला कुछ जानना समझना चाहे तो उसे पता चले कि इस लीड को भर के क्या मिलेगा और क्यों वो ये आपकी लीड भरे। यहाँ पे आप कॉल टू एक्शन चूज करेंगे। फिर यहाँ पे दोस्तों ट्रैकिंग और इंस्टेंट फॉर्म की बटन आ जाती है। अगर हम यहाँ पे पेज चूज करते हैं फिर ये आपको इंस्टेंट फॉर्म का ऑप्शन देता है, आप इंस्टेंट फॉर्म क्रिएट कर पाएंगे। जैसे कि मैंने आपको ऑलरेडी स्टार्टिंग में बताया था कि जब हमने पेज चूज किया हुआ था एक लाइव कैंपेन में तो काफी सारे इंस्टेंट फॉर्म्स आपको दिख रहे थे, उसी में से आप डुप्लीकेट करेंगे। अगर आपको नहीं दिख रहा है तो आप क्रिएट न्यू की बटन दबा के आप उसको कंटिन्यू कर सकते हैं और इसको आप यहाँ पे पब्लिश कर देंगे। तो इस तरीके से दोस्तों आप बहुत ही क्रिस्प तरीके से लीड कैंपेन बना सकते हैं। अगर आपको कोई दिक्कत या समस्या है, अगर आपको कोई सर्विसेज चाहिए या आप मेरे कोर्सेज से सीखना चाहते हैं, इसी तरह सरल हिंदी भाषा में समझना चाहते हैं तो आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं स्क्रीन पे दिए गए नंबर। आपको किसी नए टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप कमेंट पे प्लीज़ मुझे बताएं।